हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं ये paneer lababdar. तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट देख लेंगे। तो यहाँ पे 250 ग्राम paneer यूज़ कर रही हूँ मैं। काजू है आधी कटोरी, जिसे मैंने भीगने रख दिया था, 15 से 20 मिनट हो गए हैं। दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और उन्हें रफली चॉप कर लिया है। उसी तरह से दो टमाटर हैं, उन्हें भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। लहसुन की कलियां हैं 6, ज़ीरा 1 टीस्पून, एक तेज पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, 2 हरी इलायची, 4 से 5 लौंग और 5-6 काली मिर्च, इन्हें एक साथ रख लिया है। 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, उन्हें भी मैंने रफली काट लिया है, और 3 हरी मिर्च। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कढ़ाई हमने यहाँ पे ले ली है। सबसे पहले इसमें ऐड करूँगी मैं ऑयल, 3 बड़े चम्मच, और इन्हें हम गर्म होने देते हैं। सबसे पहले इसमें ऐड करते हैं तेज़पत्ता, साथ में जीरा, साथ में डाल देंगे खड़े मसाले। 1 मिनट के लिए इन्हें सौटे कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। 1 मिनट के लिए इसे पका लेंगे। हरी मिर्च, अदरक के टुकड़े, साथ में लहसुन, और साथ साथ में ही हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। थोड़ा सा नमक हम इसमें ऐड करेंगे ताकि जो हमारे टमाटर है वो जल्दी पक जाए।
जो काजू हमने भीगने के लिए रखे थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो अलग से भी इसका पेस्ट तैयार कर सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और कढ़ाई को कवर करके इसे 5 से 7 मिनट हम अच्छे से पका लेंगे, जब तक हमारे प्याज और टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते। तो कढ़ाई को हम कर लेते हैं कवर। तो 5 से 7 मिनट इसे पकाते हुए हो गए हैं और हमारा प्याज और टमाटर अच्छे से गल गए हैं। तो गैस की फ्लेम हम कर देते हैं बंद और ये जो हमने मसाला तैयार किया है इसे हम ठंडा होने देंगे और इसके बाद इसे मिक्सर में डाल के इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसमें से तेज पत्ता जो है वो हम निकाल देंगे। चलिए इसे हम ठंडा होने देते हैं और तेज पत्ता हम इसमें से निकाल देते हैं। मसाला हमारा ठंडा हो गया है, इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं जार में और इसका पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो बैटर हमारा बनकर तैयार है। चलिए फिर फाइनल तड़का लगा लेते हैं। तो एक बार फिर से हमने कढ़ाई यहाँ पे ले ली है और अब इसमें हम ऐड करेंगे बटर। मैं यहाँ पे घर का माखन यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मार्केट में जो अनसॉल्टेड बटर मिलता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। माखन हमारा पिघल जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे अदरक। अब इसमें अदरक ऐड करेंगे। पतली पतली गलियां बना के आप इसमें डाल सकते हैं या फिर इस तरह से कद्दूकस से इसे छीन के डाल सकते हैं। 1 से 2 मिनट इसे हम भून लेंगे। तो अदरक को हमने भून लिया है। अब जो बैटर हमने तैयार किया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो बैटर हमने ऐड कर दिया है। बाकी के सूखे मसाले अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, हल्दी 1/4 टीस्पून, गरम मसाला ½ टीस्पून और इन्हें हम इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 4 से 5 मिनट इसे पका लेंगे। 3 से 4 मिनट मैंने यहाँ पे ग्रेवी को पका लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। जितनी भी थिक आपको ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आधा गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से इसे मिला लेंगे और फिर से इसे 3-4 मिनट हम पका लेंगे। लेकिन उससे पहले हम इसमें ऐड करेंगे paneer. तो paneer को इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे हम इसमें। तो तकरीबन 50 ग्राम के करीब paneer मैंने इसमें ऐड किया है। साथ में ही इसमें डाल देंगे बाकी के paneer के क्यूब्स। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ साथ में इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मलाई। आप चाहे तो फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। 2 बड़े चम्मच यहाँ पे फ्रेश मलाई मैं यूज़ कर रही हूँ। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई से या क्रीम से जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो बहुत क्रीमी हो जाता है, आप देख सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और नमक आप देख सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, अगर कम हो इसमें और ऐड कर लेंगे। और इसे कवर करके हम 4 से 5 मिनट पकने देंगे।
सब्ज़ी हमारी बनकर पूरी तरह से तैयार है, आप देख सकते हैं। अब लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी 1 चम्मच, इसे मिक्स कर लेंगे। और हरा धनिया मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 1 बड़ा चम्मच, इसे भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमारा paneer lababdar बनकर बिल्कुल रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म परांठे के साथ, चपाती के साथ या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। चलिए हम भी इसे सर्व कर लेते हैं।
तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा paneer lababdar बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching.